Hello students, welcome to EXAMER. आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे cpct के old paper को, cpct old paper या cpct previous paper के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम पढ़ेंगे। स्वागत है आपका EXAMER में। उससे पहले हम बात करते हैं cpct के क्वेश्चंस के बारे में। बार बार पूछा जाता है कि आ, सर हमें वेबसाइट बताइए, हम हमें पूरे पेपर डाउनलोड करना है। तो ये वेबसाइट आपको दी गई है, यहाँ से आप पेपर को बाय कर सकते हैं। ट्वेंटी रुपीज़ में आपको पूरे 2015 से लेके अब तक के सारे पेपर जो हुए हैं वो आपको मिल जाएंगे। और तीस टाइपिंग टेस्ट जो एग्ज़ाम में हुए थे, जो एग्ज़ाम में पूछे गए थे, वो टाइपिंग टेस्ट का मैटर आपको मिल जाएगा। और एक सौ साठ एम बी की फ़ाइल है और ईज़िली डाउनलोड आप इसको कर सकते हैं इस लिंक जो आपको दी गई है इस वेबसाइट से। तो ठीक है, ये आप करते रहिएगा। अब हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए दोस्तों, इस वीडियो को आप शुरू से एंड तक देखिए और ये वीडियो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाली है, यानी कि आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा एग्ज़ाम में। ये सवाल पूछा गया है कि कौन सा विकल्प चार बिट्स के संयोजन का वैकल्पिक नाम है। देखिए, चार बिट बराबर क्या होता है? तो चार बिट बराबर होता है एक निब्बल। ये तो आपको समझ में आ गया होगा, जो लोग जानते हैं, बहुत इजी कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन है ये। लेकिन जो लोग नहीं जानते बिट बाइट क्या होता है, तो उनके लिए भी ये सॉल्यूशन है कि भाई एक जिस तरीके से एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं और किलोमीटर, इस तरीके से कंप्यूटर की जो मेमोरी होती है उसको नापने के लिए बिट और बाइट का इस्तेमाल किया जाता है। तो चार बिट एक वन ज़ीरो वन ज़ीरो, ये एक एक बिट के हैं, तो ये चार बिट मिलकर बनेगा एक निब्बल। ठीक है, क्या बनेगा? एक निबल। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अगला सवाल है, लेज़र प्रिंटर है lower DPI than dot matrix printers. देखिए भाई, cpct का सबसे प्यारा सवाल ये है, मतलब सबसे ज़्यादा प्यार उसको डीपीआई पर आता है। सबसे फेवरेट सवाल है उसका, कई बार पूछ चुका है, कई बार मैंने इतने सारे पेपर्स को देखे हैं जो मैं, तो उसमें हम देखते हैं डीपीआई का मतलब क्या होता है। डीपीआई का मतलब होता है डॉट पर इंच। देखिए, अगर आपको मैं दो पेज, दो पेज दूं, उसमें मैं अगर डॉट बनाऊं जैसे कि इसमें बने हुए हैं, तो देखिए इसमें जो जितने ज़्यादा डॉट होंगे उतनी अच्छी इमेज आएगी। अगर मैं सौ डॉट के अंदर, जैसे blue red blue blue line, अगर डॉट के अंदर जितने कम डॉट होंगे उतनी बेकार इमेज बनेगी, याद रखना। तो डॉट जितने ज़्यादा होते हैं उतना अच्छा होता है। तो क्या लेज़र प्रिंटर है उसका डीपीआई डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर से कम होता है? डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर लेज़र प्रिंटर इन सब में फास्ट है, ये आपका लेज़र प्रिंटर है। और डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर जो होता है वो इतना अच्छा नहीं होता। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर आप कह सकते हैं, जैसे आप एटीएम में जाते हैं जो पर्ची आपको निकलती है वो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर का एक उदाहरण हो सकता है। तो जितना ज़्यादा डीपीआई होगा उतना अच्छा प्रिंटर है। तो क्या लेज़र प्रिंटर का डीपीआई कम होगा? क्या लेज़र प्रिंटर का डीपीआई कम होगा अगर हम तुलना करें डॉट मैट्रिक्स से? तो नहीं, फर्स्ट का ऑप्शन हो जाएगा गलत। सेकंड है print out taken by printer is known as soft copy. जो प्रिंट आउट हम लेते हैं प्रिंटर से हम उसे सॉफ्ट कॉपी कहते हैं क्या? गलत। सॉफ्ट कॉपी और हार्ड कॉपी क्या होता है? सॉफ्ट कॉपी वो होता है जिसे आप ये कह लें कि आप जिसको टच ना कर सकें, यानी कि जो ऑनलाइन हो या आपकी स्क्रीन पर हो वो सॉफ्ट कॉपी है। चाहे आप पीडीएफ डाउनलोड करें, जैसे ये पीडीएफ का मैंने बताया था, या आप ये वीडियो देख रहे हैं तो ये सॉफ्ट कॉपी है। हार्ड कॉपी वो है जिसको आप टच कर सकते हैं, जो आप फिजिकली आपके पास है। जैसे कि मैं प्रिंटर से जो कागज़ निकालूंगा वो हार्ड कॉपी होगी, ना कि सॉफ्ट कॉपी। तो फर्स्ट भी गलत है और सेकंड वाला भी गलत है। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए एलसीडी जो है वो लाइट वेट होती है, हल्की वज़न की होती है, और सीआरटी जो है वो बल्कि यानी कि भारी भरकम होती है। अब देखिए एलसीडी ऐसी आती है, एलसीडी जो इस कंप्यूटर में भी होती है, आपके घरों में होती है, और ये आपकी सीआरटी स्क्रीन है जो पहले चलती थी, बहुत भारी भरकम होती थी। अब देखते हैं प्लॉटर। तो प्लॉटर जो है ये क्या प्रिंट करता है? ये वेक्टर इमेजेस को प्रिंट करता है, high high graphic vector images को प्रिंट करता है। भैया ये वाला जो सेकंड है ना, ये आप बिल्कुल पक्का कर लीजिए, हाँ, क्योंकि ये प्लॉटर के बारे में बड़ा सवाल पूछता है सीपीसीटी। और इसका मैंने पूरे कोर्स भी बनाया है, अगर आपको वो बाय करना तो आप वो भी बाय कर सकते हैं। और जो इस वीडियो में तो उसके बारे में मैं ज़्यादा बताऊंगा नहीं, अगली जो इस इस चैनल में जो वीडियोस हैं उनको आप देखकर देख सकते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ, एडोबी एक्रोबेट रीडर के बारे में। देखिए एडोबी एक्रोबेट रीडर क्या है पूछा है इन्होंने, तो वो है एक फ्रीवेयर। देखिए इसमें हम ऑप्शंस को देखेंगे, ऑप्शंस को देखेंगे। अगर यहाँ होता सॉफ्टवेयर तो वो सॉफ्टवेयर हम लिख देते, अगर ऑप्शन के हिसाब से तो हम पहले ऑप्शन देखते हैं। सिस्टम सॉफ्टवेयर है क्या वो, क्या वो सिस्टम में लगा हुआ आता है जब आपका ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल होता है? तो नहीं। क्या फर्मवेयर है? फर्मवेयर नहीं है। ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है? नहीं। फ्रीवेयर यानी कि जिसको फ्री में इस्तेमाल किया जा सकता है, और फिर उसमें कुछ लिमिटेशन होती है, अगर उसमें कुछ अपन एक्स्ट्रा ऑप्शन जोड़ते हैं तो उसमें आपको पेमेंट करना पड़ता है। तो ये एक फ्रीवेयर है, फ्री में यूज़ होता है। Adobe Acrobat reader PDF read करने के लिए होता है। अब देखते हैं वर्डप्रेस। देखिए वर्डप्रेस क्या है, पहले बात करते हैं बाइडू। तो बाइडू एक सर्च इंजन है, इतना फेमस नहीं है, आप लोगों को याद नहीं होगा, लेकिन चाइना वगैरह में, जापान में वहाँ चलता है, बाइडू इसका नाम है, ठीक है। तो एक सर्च इंजन है। गोडैडी क्या है? गोडैडी एक वेब होस्टिंग वेबसाइट है।
वेब होस्टिंग यानी कि जैसे आपने कोई वेबसाइट का नाम लिखा, नाम लिया, तो उस वेबसाइट में आपको फ़ाइल अपलोड करना है या कोई डाटा रखना है दो जी बी का, तो वो कोई हवा में तो जाएगा नहीं, कहीं ना कहीं ऐसी जगह होगी जो वो रखा रहेगा जहाँ से लोग उसको डाउनलोड करेंगे या चलाएंगे, तो उसे हम कहते हैं होस्टिंग, उस जगह को हम होस्टिंग कहते हैं। तो गोडैडी वो जगह और वो नाम जो आपका डोमेन नेम होता है वो आपको दिलाता है। ओके, अब हम देखते हैं वर्डप्रेस के बारे में। वर्डप्रेस क्या है? टू क्रिएट ब्लॉग, ब्लॉग बनाने के लिए इस्तेमाल होता है। ब्लॉग क्या होता है आपको पता है? देखिए वर्डप्रेस का ये लोगो है। ब्लॉग क्या होता है कि डेली ज़िंदगी रोज़मर्रा में आपने क्या किया, या फिर जो ये डेट वाइज चलता है कि इस डेट को आपने क्या पोस्ट किया, उस डेट को क्या पोस्ट किया, तो आप अपने इसमें स्टोरी, अपनी जानकारी सब कुछ लिख सकते हैं। तो ये असल में क्या है, एक ब्लॉग है और एज ए वेबसाइट भी इसका इस्तेमाल होता है। अब हम देखते हैं मदरबोर्ड के बारे में कि भाई पूछ रहे हैं कि आ, कौन सा एक सर्किट बोर्ड है जिसमें सीपीयू, रैम और सभी उपकरण लगे हुए होते हैं। तो आप सबको पता है ये मदरबोर्ड होती है, ठीक है। कैबिनेट के अंदर ये लगी हुई होती है, इसमें चिप वगैरह होती हैं और यहाँ स्लॉट वगैरह होते हैं। तो ये फ़ोटो आपके सामने प्रेजेंट है। अब बात करते हैं डिस्क डिफ्रेगमेंटेशन की। डिस्क डिफ्रेगमेंटेशन हार्ड डिस्क के डेटा को क्या करता है? वो करता है रीअरेंज। अब मैं बता देता हूँ डिस्क डिफ्रेगमेंटेशन क्या होता है आखिर। देखिए जैसे आपके पास बहुत सारी बुक्स हैं या आपके पास लाइब्रेरी है, बुक्स ही बुक्स हैं। अब आपके पास लोग आते हैं, ये बुक निकलवा लेते हैं, ये निकलवा लेते हैं, अलग अलग जगह से बुक्स निकलवा लेते हैं। तो वो जो जगह खाली हो गई है उसको आप कैसे भरेंगे? मतलब जो गैप आ गए हैं बीच में उनको आपको भरना पड़ेगा ना। तो फिर आप इन सबको खसकाएंगे बुक्स को और इसे पैक करेंगे, इधर से बुक निकाल कर यहाँ अरेंज करेंगे, ठीक है ना। तो ऐसे ही कंप्यूटर में जो आपकी स्पेस होती है, आपने यहाँ से फाइल डिलीट कर दी, इसको इधर पहुँचा दिया, इसको इधर मूव कर दिया, तो ये जो गैप आ जाता है इसको भरने के लिए, रीअरेंज करने के लिए इस तरीके से डिस्क डिफ्रेगमेंटेशन किया जाता है। देखिए डिस ये डिफ्रेगमेंटेटिंग कर रहा है, डिफ्रेगमेंटिंग कर रहा है। देखिए जी खाली गैप है, इनको भर रहा है। इस तरीके से भी होता है, अलग अलग सॉफ्टवेयर की तरह ये काम करता है। तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा कि इस सवाल का हल मैंने आपको बताया। अब अगला सवाल है हमारा, गूगल की स्थापना किस वर्ष में हुई? तो Google was founded in 1998। 1998 में गूगल फाउंड हुआ था। ये देखिए आप, इसे गूगल फाउंड हुआ है 4 सितंबर 1998 को। तो दोस्तों ये कुछ क्वेश्चंस थे हमारे और उम्मीद है आपको याद हुए होंगे। और इस इससे पहले अब हम बात करते हैं, अगर आपको ओल्ड पेपर्स को डाउनलोड करना है तो आप जो नीचे लिंक दी गई थी उससे आप डाउनलोड कर सकते हैं। और मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से वेबसाइट में आपको जाना है। जैसे मैं इस लिंक पर अगर मैं क्लिक क्लिक करता हूँ तो मैं पहुँचूँगा यहाँ पर।
यहाँ मैं पूछूंगा, अब मैं इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो इस तरीके से आएगा। मैं यहाँ पर अपना नाम, डिटेल वगैरह सब भरूंगा और इसके बाद मैं नेक्स्ट करूँगा तो ये ऑप्शन खुलेगा। यहाँ से मैं पेमेंट कर सकता हूँ और ट्वेंटी रुपीज़ में आपको सिक्सटी टू पेपर्स जो 2015 से लेके 2018 तक ये जितने भी हुए हैं वो आपको मिल जाएंगे। और अगर 2019 के पेपर भी ऐड हो गए तो वो उसमें ऐड कर देंगे। और साथ में 30 टाइपिंग टेस्ट जो मैटर एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं और एक दो शायद रिपीट भी हुए हैं तो वो आपको मिलेंगे। इसके अलावा जो और भी आगे फ्यूचर में ऐड होंगे, अगर ये वीडियो आप मान लीजिए छः महीने बाद देख रहे हैं तो इन छः महीने में जितने भी पेपर आए हैं वो यहाँ पर आपको लिंक में ऑलरेडी ऐड किए जाएंगे। और 160 एम बी की फ़ाइल है, तो फिर अगर आप लेट इसको जितना जब आप बाय करेंगे जितने पेपर हो चुके होंगे तो शायद ये 200 एम बी का भी हो जाएगा। तो इजीली आप डाउनलोड कर सकते हैं और फीस भी इसकी बहुत कम है। तो इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। और अगर आपका कोई सवाल है, डाउट है तो आप नीचे पूछ सकते हैं। और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए क्योंकि मैं इस तरीके की वीडियोस बनाता रहता हूँ। और आइंदा अगर कोई वीडियो आई तो ऐसा ना हो आपसे रह जाए और आपका बेनिफिट होने से बच जाए। तो इसलिए आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को और शेयर कीजिए।